जय माता दी। मित्रों, दीपावली का पावन पर्व साल 2023 में 12 नवंबर रविवार के दिन होने वाला है। ऐसे में धन की देवी माता लक्ष्मी जी धरती पर आने वाली हैं और भगवान श्री गणेश जी की कृपा से, धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से सभी भक्तों का कल्याण होने वाला है। ऐसे में दीपावली तो 12 नवंबर को है, रविवार के दिन है। ऐसे में मित्रों, शुभ समय में अगर आप धन की देवी माता लक्ष्मी जी की पूजा उपासना करते हैं तो ऐसे में माता लक्ष्मी जी बहुत ही प्रसन्न होकर आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती हैं। ऐसे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि साल 2023 में लक्ष्मी पूजा 12 नवंबर को कितने बजे से कितने बजे तक होने वाला है, यानी कि लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त कौन सा रहेगा। मित्रों, वीडियो बहुत ही खास है, इसलिए आप वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली पर 5 तरह के राजयोग का निर्माण होगा, इसलिए इस बार की दीपावली बहुत ही खास रहने वाली है। दीपावली में आप घरों में दिए जलाएं और रोशन करें, और इसके अलावा दीपावली की शाम को और रात के पहर में माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने का विशेष महत्व होता है, विधान होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार दीपावली का त्यौहार और माँ लक्ष्मी जी की पूजा कार्तिक माह के अमावस्या तिथि पर प्रदोष काल और स्थिर लग्न में किया जाता है। इस बार दीपावली पर भगवान गणेश जी और माँ लक्ष्मी जी की पूजन के लिए दो शुभ मुहूर्त रहेगा। तो मित्रों, इन दोनों शुभ मुहूर्त में आपको जानना होगा कि विशेष और सबसे बेहतरीन मुहूर्त कौन सा है। तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार, हिंदू पंचांग के अनुसार दीपावली का पर्व कार्तिक कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि पर मनाया जाता है और वैदिक पंचांग की गणना के अनुसार अमावस्या तिथि 12 नवंबर को दोपहर दो बजकर चौवालीस मिनट से शुरू होगी, जो कि अगले दिन यानी 13 नवंबर सोमवार को दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में दीपावली पर लक्ष्मी पूजा हमेशा अमावस्या तिथि के प्रदोष काल में मनाई जाती है। इस कारण से 12 नवंबर को प्रदोष काल में लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी की पूजा आराधना होगी। ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि सबसे पहला जो मुहूर्त है उसके बारे में, तो प्रदोष काल 12 नवंबर 2023 को संध्या काल पाँच बजकर ग्यारह मिनट से सात बजकर उनचालीस मिनट पे रहने वाला है, ठीक है। और विस्त-, अ, उसके बाद फिर ये जो वृषभ काल है, जो कि स्थिर लग्न है, ये आपका पाँच बजकर बाईस मिनट से सात बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली का दूसरा मुहूर्त, यानी कि दीपावली का जो दूसरा मुहूर्त है, दीपावली का रात को महालक्ष्मी पूजा के लिए यह निश्चित काल मुहूर्त भी अच्छा माना जाता है। निश्चित काल का मुहूर्त जो है वो ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट रात्रि से बारह बजकर तीस मिनट रात्रि तक रहेगा, जिसकी कुल अवधि बावन मिनट की रहेगी।
इसके अलावा इस बार दीपावली पर आयुष्मान और सौभाग्य योग भी बन रहा है। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में सौभाग्य योग को बहुत ही शुभ और मंगलकारी योग माना जाता है। ऐसे में इस योग में दिवाली पूजा और शुभ कार्य करने पर भाग्य में वृद्धि और सुख समृद्धि आपके घर में सदैव आती रहेंगी। इसलिए आप जो है इस मुहूर्त में ही पूजा उपासना करें, जो कि मैंने आपको बताया। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी पूरा डिटेल्स मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगी, तो आप वहां से भी देखिएगा। और माँ लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी आपके धन के भंडार को हमेशा भरते रहें, आपके घर में परिवार में सुख समृद्धि बनी रहे, आपको बड़ी प्रसन्नता मिले। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।